नमस्कार दोस्तों, तीन जनवरी 2021 को बेंगलोर में आ रहा हूँ। जिस व्यक्ति को पर्सनल palmistry में इंटरेस्ट है कृपया मेरे व्हाट्सएप पर संपर्क करें। व्हाट्सएप नंबर हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अवेलेबल है। इनकी एज 39 इयर्स है और ये काफ़ी सालों से संघर्ष कर रहे हैं। इनका पहला प्रश्न है, heavy loan on house and factory क्या पेड हो जाएगी या बेचनी पड़ेगी? मेरा ज्ञान ये कहता है कि अभी आने वाले समय में आपकी धन रेखा तो बदलाव आ रहा है, यानी कहीं ना कहीं आपको इनकम तो आएगी, पर दो राहु रेखाएं और आनी बाकी है, तो 41 तक संघर्ष रहेगा। अगर आपने मनी मैनेजमेंट, यानी मेरा ज्ञान तो ये कहता है कि बेचना, बेचने की नौबत तो नहीं आनी चाहिए मेरे ज्ञान के अनुसार। हाँ, संघर्ष जरूर रहेगा 41 तक, उसको आपने व्यवस्थित हैंडल कर लिया तो आगे का जीवन स्टेप बाय स्टेप आपका प्रोग्रेस की ओर जाएगा। इस राहु रेखा के पूरी होने के बाद आपकी धन रेखा में तो थोड़ा सा करंट दिख रहा है, तो इनकम के स्रोत तो चालू हो जाएंगे आपके जीवन में। उस मनी को अगर व्यवस्थित आपने मैनेज कर लिया तो ये सारी चीज़ें बच जाएगी। और मुझे लग रहा है, मेरा ज्ञान ये कह रहा है कि ये सारी चीज़ें आप बचा लोगे। हाँ, थोड़े साल संघर्ष जरूर है, 2-3 साल, और उसके बाद धीरे धीरे आपका जीवन 41 तक संघर्ष दिख रहा है, 2-3 राहु रेखाएं दिख रही है, और उसके बाद धीरे धीरे और धन रेखा अच्छी बन रही है, उसके बाद और अच्छी बन रही है। तो मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा आपको प्रॉब्लम अब आनी चाहिए। हाँ, पर इतने साल का कष्ट है तो वो कोई तुरंत के तुरंत तो पूरा नहीं होगा, और धन रेखा भी एक साथ बदलाव नहीं ला रही है, पर इनकम जनरेट होनी चालू हो जाएगी। इस तरह की मुझे आपकी धन रेखा पर इफेक्ट दिख रही है। आप उस इनकम को अगर व्यवस्थित मैनेज कर लिए तो ये दोनों वस्तुएं आपके जीवन में बच जाएगी, दोनों वस्तुएं। नया काम शुरू करना चाहता हूं पर सफलता नहीं मिलती। अभी कोई नया काम करने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, आपकी अलग से एक धन रेखा निकल रही है, उसके बारे में मैं जानकारी दूंगा आपको। 41 तक इंतजार कीजिए, जो चल रहा है उसी को चलाइए और उससे मैनेज हो जाएगा, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि धन रेखा में थोड़ा सा करंट आने वाले समय में दिख रहा है। शेयर मार्केट जरूर करिए, पर आफ्टर 41।
जो राहु रेखा है उसे पूरा हो जाने दीजिए, बिना मनी ट्रायंगल वाला हाथ है तो ऐसे लोगों को छोटी राहु रेखाएं भी डिस्टर्ब करती है। बहुत बड़ी राहु रेखाएं तो है नहीं, पर छोटी छोटी भी। मैं वीडियो के अंत में पूरा आपको समझाऊंगा कि किस तरह का चित्र मुझे दिख रहा है, तो बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आएगा। 41 के बाद आप आराम से शेयर मार्केट में काम कर सकते हो बेझिझक। हाँ, जिस पीरियड में मैं राहु रेखा कहूँगा उस साल आप एकदम शेयर मार्केट से दूर हो जाना, बस उतना प्रिकॉशन लेना। अब एक एक करके हम सारी रेखाओं की और हथेली के एनालिसिस की ओर आगे बढ़ते हैं। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां थोड़ी सी भी ऊपर हो तो ऐसे लोग समय पर जो निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाते और उसके बाद पछतावा होता है कि मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था, और इसका कोई उपाय भी नहीं। ये जीवन भर इस तरह के अफसोस आपके जीवन में चलते रहेंगे। ये पाम पूरा रेक्टेंगल है और स्क्वायरिश भी है, तो ऐसे लोग मेहनती भी होते हैं और मेहनत करके जीवन को सफल बनाते हैं। और रेक्टेंगल है तो यानी चौड़ा है तो व्यक्ति मेहनती होता है, और रेक्टेंगल है तो सेल्स और मार्केटिंग में भी काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं ऐसे लोग। हाथ का कलर डार्क ब्राउन कलर की रेखा है तो ये मैन्युफैक्चरिंग के लिए काफ़ी उपयुक्त रेखा है और फाइनेंस के लिए। और आप मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र में ही हो तो मेरे हिसाब से ट्रेडिंग में कभी जाने की कोशिश मत करना। हाँ, मैं शेयर मार्केट का इनकार नहीं करता क्योंकि वो मनी मार्केट है, तो उसका मैं इनकार नहीं करता आपको। फर्स्ट फैलेंज नुकीला कम है तो व्यक्ति इधर उधर ध्यान भटकता है व्यक्ति का। सेकंड फैलेंज काफ़ी अच्छा है तो व्यक्ति लॉजिक के साथ बात करता है, तथ्यों के साथ, और मांसल भी है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति भी होता है। उंगलियां बहुत छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं। सूर्य की उंगली बड़ी है, ये हिम्मती स्वभाव शो करती है व्यक्ति की। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो बहुत आसानी से लेते ये लोग, और कैसा भी समय जाए जीवन का आनंद जरूर लेते। ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही है, ये बहुत बड़ा माइनस पॉइंट है और मनी ट्रायंगल भी इस हाथ में नहीं है। तो जब इस तरह की उंगली हो तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, इन सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और इस हाथ में अच्छी शुभ साइन भी है। मैं पूरा एंड में आपको मोरल ऑफ द स्टोरी बताऊंगा कि कैसे कैसे क्या हो सकता है आपके साथ और कैसे चीज़ें बच सकती है। अब चलते हैं इनके इंक लगे हुए पाम पर।
बुध पर्वत पर खड़ी लाइन है, ये व्यक्ति को बुढ़ापे में भी अच्छी इनकम देगी और बुध पर्वत अपने आप में उभार है। तो ऐसे लोग सुंदर भी होते हैं, वाणी इनकी अच्छी होती है, बिजनेस सेंस भी अच्छा पाया जाता है। इनके सन माउंट पर भी काफ़ी, यहाँ पर इंक इन्होंने लगाई नहीं है, पर मुझे कहीं ना कहीं यश साइन नज़र आ रही है, तो जीवन में यश भी प्राप्त होगा। एक्चुअल में इंक लगानी चाहिए पूरे ये क्षेत्र में, पर ये धन रेखा का फोटो देने में देने में अच्छे खासे पेन उठा रहे होंगे, इसके लिए मैंने ज़्यादा प्रेशराइज नहीं किया। एक यहाँ पर क्लियर कट फिश साइन है और ये काफ़ी सुंदर है, और एक यहाँ पर भी है, और किसी में भी किंतु परंतु नहीं है। तो इतनी अच्छी साइन हो और धन रेखा का साथ मिले। अब इस पॉइंट को आपको मैं जब एंड में आऊँगा तब बहुत अच्छी तरह से इसका विश्लेषण करूँगा और आपको पूरी स्थितियाँ मैं समझाऊँगा। एक और छोटी सी साइन और एक जगह पर है, ये इस जगह पर, पर इनकी दो साइनें इतनी मजबूत है कि मुझे नहीं लगता आगे इनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो। काफ़ी सुंदर साइन है। शनि पर्वत फ्लैट है, व्यक्ति को आलस क्या होता है पता ही नहीं होता। इस तरह के शनि पर्वत बहुत एक्टिव रहते हैं ऐसे लोग। और एक थोड़ा सा अर्ध शुक्र वलय बना हुआ है इनके हाथ में, तो थोड़ा सा मूड स्विंग का प्रॉब्लम तो देता होगा। सुबह अलग मूड, शाम को अलग, दोपहर को अलग, रात को अलग। जुपिटर माउंट भी काफ़ी अच्छा है, तो व्यक्ति को पारिवारिक और सांसारिक सुख जीवन में अच्छा मिलता है और कंटिन्यू चलने वाली रेखा है। ये आपको टिकाए रखेगी, आपका नाम खराब होने नहीं देगी। ये एक और बड़ा एडवांटेज है। ये सारी वस्तुएँ देखकर मैं कहीं ना कहीं उत्साहित हूँ आपके मामले में। एक ट्रायंगल है, ये व्यक्ति आम लोगों से ज़्यादा संपन्न होता है और पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ प्राप्त कर सकता है। अगर ये स्क्वायर साइन कंप्लीट होगी तो 32 के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी और 36 साल में अथॉरिटी पोजीशन पर व्यक्ति पहुंचता है।
एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, ये व्यक्ति के जीवन में मल्टीपल इनकम देती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवा भावी और धार्मिकता, ये सारे गुण व्यक्ति को मिलते हैं। अंदरूनी मंगल भी काफ़ी अच्छा है, तो शारीरिक ऊर्जा की कोई कमी नहीं रहेगी इनके जीवन में। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है, जब किसी से मिलोगे, एनर्जी के साथ मिलोगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। विदेश में घूमने का अवसर जरूर मिलेगा, ये यात्रा रेखा है जीवन के बुढ़ापे में काफ़ी घूमेंगे ये। और चंद्र पर्वत जब अच्छा होता है तो व्यक्ति को पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है और बहुत अच्छे परचेसर होते हैं। और बहुत सारी बुध रेखा ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा एसिडिटी का प्रॉब्लम तो इनको देती होगी। और ये थोड़ी सी एडिक्शन लाइन है, तो एक दो घंटा काम करने के बाद खालीपन का एहसास होता है। उस खालीपन को भरने के लिए कोई ना कोई नशा व्यक्ति करता है। कोई चाय पीता है, कोई कॉफ़ी पीता है, कोई धर्म का सहारा लेता है, कोई कामुकता का, कोई सिगरेट पीता है। दुनिया भर के नशे अवेलेबल है, उसमें से कोई ना कोई लेता है। पर इसका मतलब ये नहीं कि वो एकदम डेंजर वाले नशे लेता है, बस सीमित मात्रा में काम करता है। शेयर मार्केट का आपने प्रश्न पूछा था, आप आसानी से शेयर मार्केट का मैं ना कहता ही नहीं हूँ आपको, आराम से करिए और आपका हाथ सपोर्ट भी कर रहा है, तो मैं शेयर मार्केट के लिए आपको ना नहीं कहूँगा। हाँ, बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म में मत जाना, छः महीने से लेकर दो साल वाला कोई भी स्क्रिप्ट मिले इस तरह का, तो आप आसानी से शेयर मार्केट में काम करिए, पर आफ्टर फोर्टी वन। और शुक्र पर्वत काफ़ी सुंदर है, तो अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारा लक्षण इनमें पाया जाता है। अब चलते इनकी हृदय रेखा पर। हृदय रेखा यहाँ से स्टार्ट हो रही है और ये क्षेत्र तो शनि पर्वत से जब स्टार्ट होती है तो व्यक्ति में दो ही तरह के, तीन तरह के गुणधर्म होते हैं। सुबह उठते ही पैसा कैसे कमाना, कामुक भावना, और तीसरी वस्तु रहती है कहीं ना कहीं फिजिकल बनना, यानी हाथ पैर उठाना। और हृदय रेखा में कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक दो लाइनें नीचे जा रही है, मित्रों को, सगे संबंधियों को पैसा दोगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। अब आपकी माइंड लाइन पर चले तो माइंड लाइन पूरी अंदर से निकल रही है मंगल से, तो ऐसे लोग प्लानिंग भरपूर बनाते हैं और ज़्यादातर प्लानिंग कागजों पे रहती है, इंप्लीमेंट नहीं होती।
और यहाँ पर फोर्क भी बन रहा है तो व्यक्ति अपने बातों को यानी कम्युनिकेशन में एक्सपर्ट होता है। और ये आगे चलकर झुकाव ले रही है तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी थोड़ी सी धार्मिकता भी बढ़ती जाएगी आप में। बाहर वालों के लिए उत्तम होंगे, घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करोगे और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी थोड़े से सपने भी बढ़ते जाएंगे, पर बहुत ज़्यादा झुक नहीं रही है तो बहुत ज़्यादा इतना भी माइनस पॉइंट नहीं होगा कि अति धार्मिकता भी नहीं होगी। अब आपके जीवन रेखा के उतार चढ़ाव, मैं एक बात क्लियर कर दूं, जिस व्यक्ति के हाथ में इस तरह से रेखाएं हो तो वहां पर राहु रेखाओं की एजिंग करनी बहुत हार्ड सब्जेक्ट हो जाता है। पर फिर भी मैंने कोशिश की है, पर कहीं अगर फर्क आए तो क्षमा चाहना, क्योंकि इनमें पता नहीं चलता। अब ये लाइन ने काटी, अब ये यहाँ पर इफेक्ट दे रही है इस लाइन पर कि इस लाइन पर इफेक्ट दे रही है या इस लाइन पर, ये पता ही नहीं चलता। मेरे विवेक के हिसाब से मैंने कोशिश की है, उसको आप गिनने की कोशिश करना। ये लाइन ने आपकी एज 24 में इस लाइन ने आपकी शादी कराई। शादी के बाद एक छोटी सी रेखा टच कर रही है तो हल्का सा कोई प्रॉब्लम आया होगा। और एक 27 के आसपास अगर मैं इस लाइन को गिनूं तो ये 27 के आसपास है, यहाँ पर गिनूं तो 29 के और यहाँ पर 31। अब जो आपको काउंट करना हो उस समय जो तकलीफ आई हो उसे काउंट कीजिए। उसके बाद एक 29 के आसपास भी कट कर रही है रेखा, सॉरी ये रेखा कट कर रही है 27 के आसपास, ये 29 के आसपास मैंने एज निकाली और ये निकाली 31 के आसपास। एक लाइन 33 में काट रही है और एक अभी वर्तमान में देखिए ये तीन लाइनें चल रही है, ये 37 के आसपास, 38 के आसपास एक और ये तीन। ये आपको अभी भी थोड़ा सा संघर्ष कराएगी। ये अप टू 41 तक है लाइन है। और ये लाइनें इनसे मैंने पूछना चाहा भी कि ये जब लाइनें काटती है इस तरह से काटती है, ये भी रुकावटें देती है, पर क्लियर यहाँ पर इस तरह के समीकरण होते हैं कि एग्जैक्ट एज निकालना भारी पड़ता है। पर ये चार चीज़ें पॉसिबल देती है, या तो व्यक्ति घर बदलता है, शहर बदलता है या घर देश बदलता है। तीन में से कोई ना कोई एक वस्तु पॉजिटिव होती है व्यक्ति के जीवन में। पर इनसे जो मेरी बात हुई इस तरह का कोई फॉर्मेशन इनके जीवन में हुआ नहीं, पर हो सकता है उस समय ऑन the spot व्यक्ति को याद आए ना आए, पर ये फॉर्मेशन इनके जीवन में चला होगा ट्वेंटी नाइन्थ के आसपास तक। दो तीन बार तो कोई ना कोई बदलाव आया होगा।
या व्यवसाय चेंज किया होगा, चार चौथा एक वस्तु व्यवसाय भी होता है। अब चलते अभी इनके प्रॉब्लम, ये लाइन छोटी सी है पर इतनी छोटी भी लाइन जब मनी ट्रायंगल नहीं होता तो कहीं ना कहीं ज़्यादा हर्ट करती है। पर इन लाइनों के साथ साथ 39 की एज तक फेट लाइन पर भी कट था, तो इसका इफेक्ट बहुत ज़्यादा हो जाता है जब दो मार पड़ती है। एक राहु रेखा, क्योंकि ये राहु रेखा है तो कोई इतनी स्ट्रांग नहीं, उसके पहले उल्टे की स्ट्रांग थी। इन रेखाओं की वजह से जीवन में कष्ट ज़्यादा आया होगा। अभी तो इतनी स्ट्रांग नहीं है, ये तो केवल टच कर रही है। उसके बाद अगर इनके जीवन में देखें, मैं ओवरऑल बाद में आप पॉइंट पर आऊँगा, मोरल ऑफ द स्टोरी जो आपका मेन सवाल है। एक 45 के आसपास एक ऑफशूट है, फिर 46 के आसपास एक छोटी सी राहु रेखा है, फिर 48 में बहुत सारी वस्तुएं आपके जीवन में होगी, सफलता भी मिलेगी, कोई नियर एंड डियर की डेथ भी होगी और राहु रेखा भी है, और ये थोड़ी सी बड़ी राहु रेखा है। और यहाँ पर एक बदलाव भी आएगा, या तो घर बदलोगे, देश बदलोगे या शहर बदलोगे, और ये पॉजिटिव बदलाव होगा, कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है। और ये जो ऑफशूट है ये आपको प्रॉपर्टियाँ भी दिलाएगा, यानी आने वाला समय 41 के बाद का उत्तम समय भी है, तो इतना घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर कुछ थोड़ा कुछ 19-20 भी हो जाए जीवन में तो घबराना मत, आने वाला समय आपके लिए काफ़ी उत्तम है। उसके बाद 48 हो गया, उसके बाद 51 में एक छोटी सी राहु रेखा काट रही है, एक 53 में छोटी सी है और ये ट्रायंगल बन रहा है, ये भी प्रॉपर्टी आपको दिलाएगा। फिर उसके बाद 55 में एक ऑफशूट है और उसके बाद ना राहु रेखा है ना कोई ऑफशूट है। हाँ, ट्रायंगल जरूर है, इस तरह से बन रहे, तो बेनिफिट तो आपके जीवन में। और ये सारी यात्रा रेखा है, तो जीवन में यात्राएं करने भरपूर मिलेगी आपको। अब आपकी धन रेखा पर आते हैं। कलर फोटो में देखें तो ये कट लगा आपको एज 29, 31 में, एक बहुत बड़ा कट लगा आपको 29 के आसपास, प्लस माइनस 1 ईयर पकड़ लेना palmistry में, और उसके पहले भी कट लगा, यानी ये बहुत ज़्यादा जब धन रेखा पर कट आता है तो ये ज़्यादा आर्थिक नुकसान देता है। उसके बाद एक कट मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये एज 35, 36 के आसपास एक और कट लगा आपको एज थर्टी एट के आसपास, और एक और कट आपके जीवन में लगा थर्टी नाइन के आसपास, और यहाँ तक ये कट लग रहे हैं। इसको अगर कंटिन्यू गिने तो थर्टी नाइन की एज तक ये कट है। अब इस कट को मुझे देखना है ये कब है, ये है कि नहीं, वो धन रेखा पर दिखेगा। और यहाँ से एक नया व्यवसाय भी आपका शुरू होगा, और ये एज होगी लगभग फोर्टी थ्री के आसपास की। अब आपकी धन रेखा पर ही चलते छोटे मोटे कट है आपके जीवन में। ये देखिए यहाँ से आपकी धन रेखा जो कट मैंने बताया, साथ में ये धन रेखा ऐसे ऐसे चल रही है, और यहाँ से तो बहुत ज़्यादा खराब हो गई, एज थर्टी वन से तो बहुत ज़्यादा खराब हो गई। और उसके पहले जो कट लगे थे वो राहु रेखाओं की वजह से, और धन रेखा पर भी कट थे आपके। फिर ये लाइन चली, यहाँ पर माइंड लाइन टूट भी रही है, तो यहाँ पर ये टूटने का जो समय है उस फोटोग्राफ में कलर में क्यों नहीं दिखा, इस फोटोग्राफ में कहाँ ब्रेक है वो समझ में नहीं आ रहा है। अगर इस पॉइंट पर गिने तो ये वर्तमान पीरियड में इनको पेन चल रहा है, कोई ऐसी घटना घटती है और उसके बाद व्यक्ति सीरियस बनता है जीवन में, उसके पहले व्यक्ति सीरियस नहीं होता। तो लगभग वर्तमान पीरियड में ही है। और देखिए यहाँ तक आपकी धन रेखा डिस्टर्ब थी इस एज तक, और ये छोटे मोटे कट अगर इस एज को गिने तो एक कट छोटा सा यहाँ पर भी है, पर इस कट के बाद ये देखिए यहाँ से थ्रेड चालू हो रहा है और सीधी लाइन जा रही है। तो यहाँ मुझे लगता है संघर्ष के बावजूद भी इनकम आपकी जनरेट होनी चालू हो जाएगी, बचेगा नहीं पैसा पर इनकम जनरेट। और उसके पहले तो धन रेखा में इतने पीरियड में तो कोई दम ही नहीं था, ये थर्टी वन से लेकर थर्टी नाइन तक तो कोई दम ही नहीं था, और उसके पहले राहु रेखा या आई होगी और डिस्टर्ब किया होगा, और यहाँ से थ्रेड चालू हो रहा है तो इनकम जनरेट तो होनी चालू हो जाएगी। प्लस शुभ साइन को भूलना नहीं है, जब इस तरह की भी लाइन चालू हो तो इनकम के स्रोत बढ़ जाते।
और ये यहाँ तक एक छोटा सा कट और दिख रहा है और ये एज होगी मेरे हिसाब से ये थर्टी नाइन ही है ये कट भी। और ये अगर ये फेट लाइन को गिने तो स्ट्रांग बनती जा रही है और यहाँ के बाद आपको कोई तकलीफ ही नहीं है, पैसा भी बचेगा। फोर्टी टू, फोर्टी थ्री के बाद पैसा भी बचेगा और इनकम भी जनरेट होगी और दूसरी भी इनकम जनरेट होगी अप टू बुढ़ापे तक, कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ, जब जब राहु रेखा आएगी कोई ना कोई कष्ट आएगा, पर राहु रेखाओं के साथ साथ ऑफशूट भी है साथ में, तो बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं देगा। तो मोरल ऑफ द स्टोरी, आपके पास काफ़ी अच्छी शुभ साइन है, तो ग्रोथ तो वो शुभ साइन देगी। एक थ्रेड निर्माण हो रहा है थर्टी नाइन के बाद, तो वो आपको ग्रोथ देगी, देगा और देगा वो थ्रेड, यानी इनकम जनरेट होनी चालू हो जाएगी। फोर्टी वन तक राहु रेखा है, फोर्टी वन तक संघर्ष रहेगा, उसके बाद आपके जीवन में स्टेप बाय स्टेप ग्रोथ आनी चालू हो जाएगी। और फोर्टी थ्री के बाद तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है धन रेखा पर, अप टू बुढ़ापे तक ग्रोथ ही ग्रोथ है। जितना संघर्ष करना था कर लिया, अब दो साल और संघर्ष को कर लीजिए। अगर कुछ मेरे हिसाब से तो कुछ माइनस पॉइंट लग नहीं रहा है, अगर कुछ गड़बड़ होती भी है तो घबराइए मत, इससे दस गुना ज़्यादा आप क्रिएट करोगे, ये गारंटी, क्योंकि बहुत अच्छी साइन है आपके हाथ में और उसके बाद इस एज के बाद तो बहुत अच्छी धन रेखा है। तो अगर कोई उन्नीस बीस हो भी जाए, मुझे लग नहीं रहा है, पर अगर हो भी जाए तो जरा भी मन में टेंस लेना मत, आगे इससे कई गुना ज़्यादा आपको जीवन में प्राप्त होने वाला है। और ये अच्छी बात होती है कि हम हमारे जवानी में ही संघर्ष कर लेते हैं। हर व्यक्ति के जीवन में संघर्ष आता है, आपको इतने पीरियड में संघर्ष आया है और आपने झेल लिया, अब लास्ट स्टेज है, उसको झेल लीजिए और आगे जीवन में काफ़ी उन्नति आपके जीवन में लिखी हुई है और काफ़ी स्ट्रांग धन रेखा बन रही है। और ये फोटो के लिए इन्होंने कम से कम पंद्रह दिन मेहनत की है, फिफ्टीन डेज। और पहले फोटो आ रहे थे तो इस जगह तक खराब दिख रही थी, इतने पार्ट तक ये रेखा खराब दिख रही थी और ये थ्रेड दिख ही नहीं रहा था। और ये देखिए ये थ्रेड, इनकी मेहनत की वजह से ये सारी चीज़ें देखी, यानी मेहनत सफल होती ही है। तो इनकम जनरेट होनी चालू हो जाएगी। आप उस मनी को अच्छी तरह से मैनेज करोगे तो बहुत कुछ प्राप्त होगा, पर इकतालीस तक तो भी रुकावटें जीवन में है। उसके बाद धीरे धीरे जीवन उन्नति की ओर बढ़ता चला जाएगा। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।